आपका पुने स्वागत है बीए थर्ड येर राजनीति विज्ञान आज हम नया बिंदु यहां पर ले रहे हैं सीत युद्ध कोल्ड वार सीत युद्ध कोल्ड वार जैसा कि हमारे इस प्रश्ण पत्र में अंतररस्टी समंदों की व्याख्या का जो मुद्धा है उसको सामिल करेंगे और पूरा जो अपका जो सलेबस है वो विश्व राजनेती के दरस्टी कोण से या विश्व राजनेती की सुव्यवस्थाओं को सामिल करते हुए ही इसमें जिक्र किया जाएगा तो यहां पर एक मुख्य बिंदू के रूप में सीत युद्ध का जिक्र आता है पोल्ड वार सीत युद्ध क्या है इसको परिवासित कैसे किया गया इसका अर्थ क्या है इन सब बातों को मिया समझने का प्रयास करेंगे दूसरे महायुद के बाद वेश्विक राजनीती के दो धुर्व स्थापित हो गए और वेश्वर राजनीती में संयूक्त राजे अमेरिका और सोवियत संग दो महाशक्तियां बन करके उबरी और येरोप सेंटर्ड जो इंटरनेशनल पोलिटिक से था अब वह अपना प् हो चुका है अब इन दो महाशक्तियों के बीच दो विचारधाराओं के बीच एक पुझिवादी विचारधारा है दूसरी सम्मेवादी विचारधारा है दोनों विचारधाराओं और दोनों महाशक्तियों के बीच ये भी बुनियादी मतबेद थे अमरीका जो पुझिव वादी समयवादी राजविवस्था का समर्थक रहा तो ये बुनियादी मतबेद दोनों विचारदारों में थे लेकिन जैसा कि हमने देखा कि युद्ध काल में दोनों पास में आए और दोनों में मित्रतापूर्ण समंद देखे गए और अब एक बड़ी विडंबना ये थ चले और कुछ समय के बाद जो है यह यो कहें कि युद्ध काल में ही इन समंदों पर युद्ध काल में ही ये समंद जो है वो बिखरे हुए टूटे हुए दिखाई देने लगे थे और मुख्य रूप से युद्ध के समापन के बाद दोनों माशक्तियां एक दूसरे के वि के बीच कई सारे कारण थे जिसमें हमने जिक्र भी किया था कि अमरीका द्वारा परमानोगम का प्रियोग बहुत बड़ा परिवर्तन लेकर के आया विश्व में अनो यूका सुत्रबाद तो हुआ ही लेकिन उसने युद्ध काली नमित्रास्टों के मित्रता को भी द्वस्त कर दिया था ये बहुत बड़ा और युद्ध का तातकाली कारण जो है वहाँ पर था तो ऐसे जो कारण थे इन कारण से दोनों महाशक्तियां युद्ध के समापति के बाद अपने बुनियादी मतवेदों के तरफ पुने लोटने लगी और 1950 का समय आते आते तक दोनों महा विवस्था बेचारिक रूप से इन में प्रारंब हो गई और ये जो विवस्था थी दोनों एक दूसरे का बिरोध आलोजना और अपना शरवत्र प्रचार और प्रचार करने में लग गए शोवियत संग और अमरिका कटूतापूर्ण समंदों को इन दोनों के अगर दोनों गुठ कोटनितिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनितिक और अगर हो सकें तो सैनिक मोर्चों पर भी एक दूसरे को पराजित करने में सलगन हो गए और दोनों गुठों में भै और तनाव का माहौल सरवत्र व्याप्त हो गया और एविश्वास का माहौल यहा जिसे कुछ विद्वान लेखकों ने ससस्त्र सांती का युग कहना उचित समझा है ससस्त्र सांती का युग अर्थार्थ ऐसी इस्तिती है जिसमें डिप्लोमेटिक रूप से तो सांती दिखाए दे रही है बस्तों में युद्धमान इस्तितिया नहीं है लेकिन वस्तों में सस्त्रों ने इतना वस्ता फेला दी है जिस कारण से वो असांत हो गए हैं या सस्त्रों की होड में राष्ट लग गए हैं ऐसे जैसे कि यो दमानिस्तियों में लगते हूं इस प्रकार सेत्यूद जो है मायूद के उपरांत अंतरस्टिये राजनीती का एक मैतो पूर्ण विकास है मैतो पूर्ण परिवर्तन है जिसकी दो प्रकार से वेक्या हम कर सकते हैं सित्युद एक वैचारिक संगर्ष है विचारों का संगर्ष सित्युद एक वैचारिक संगर्ष है वैचारिक संगर्ष कैसे जैसा कि हम लगातार कह रहे हैं कि मायुद के बाद अलांकि ऐसा नहीं है कि मायुद में ही ऐसा हुआ हो इसके जो प्रश्वोमित और पेछे दिखाई देती हैं 1917 की बॉलसेवी क्रांती जिसको आपितियास में भी पढ़ते हैं 1917 की बॉलसेवी क्रांती से विश्व में समयवादी विचारधारा का प्रथम भी जारोपन माना जाता है और ये समय पाकर के पल्लवित और पुश्पित होती होती मायुद के आसपास और उसके बाद में कि स्पष्ट राजनितिक विचारधारा के रूप में विश्व मंच पर इस्थापित हो जाती है और विश्व के बहुत बड़े हिस्से पर समयवादी विचारधारा का सासन पर इस्थापित हो जाता है अब इसके दूसरे दुर्व के रूप में मायुद के बाद पुझीवादी उदारवादी लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं प्रारंब होती हैं जिसका मुक्या अमरिका बनता है तो इन दोनों महाशक्तियों के बीच एक वहचारिक संगर्स हैं तो इसमें दो विरोधी जीवन पद्दतियां भी हैं विरोधी जीवन पद्दतियां लाइफ स्टाइल दो विरोधी लाइफ स्टाइल भी यहाँ पर हैं एक उदारवादी व्यवस्था है दूसरा सम्यवाद एक लोक्तांत्रिक विवस्ता है दूसरी सरवादिकारवादी विवस्ता है तो ये जिवन पद्दतियों के बीच का एक वेचारिक संगर्स हैं जो सरवोच्चता प्राप्त करने के लिए पुझिवादी सरवादिकारवादी संगर्स मानिस्तिती हैं दूसरी तरफ दूसरी जो विचारधारा इसकी है उसमें सक्ति संतुलन की रजनेती का संगर्स इसको कहा गया है सक्ति संतुलन बैश्विक राजनीती में सक्ति संतुलन की जो राजनीती है यह यथार्तवादी विचारधारा है इसके मुख्य प्रनेता हैंस जे मारगें थाउ है यथार्तवादी राजनीती या यथार्तवाद पराधारित है और यह सक्ति संतुलन की नवीन विचारधा पुरानी वैस्विक सक्ति संतुलन की नवीन विचारधारा या नवीन प्रणाली है जिसमें अंतररास्टिय परिवेस में उधित दो महाशक्तियां संयुत राज अमेरिका और सोवियत संग जो हैं विश्व के अधिकांस राज्यों को अपने प्रभाव क्षेत्र में लाना च चाते हैं यह जो विचारधाराओं का संगर्ष चाहे हम इसे माने इसमें पुण्जिवादी और समयवादी विचारधारा का संगर्ष है पुण्जिवादी उधारवाद का जंडा उठाये हुए हैं समयवादी जवसरवादिकारवाद का जंडा उठाये हुए हैं तो यह विचारधाराओं का संगर्ष, जीवन पद्धतियों का संगर्ष, आदर्सों का संगर्ष या आस्तिक और नास्तिकों का संगर्ष भी इसको कहा गया है। अब अपने प्रवाव सहतर में लाने के लिए जैसा कि हम पढ़ चुके हैं पूरू में कि सैनिक गुटों ने बनाए 1950 के बाद में एक दूसरे का प्रशार रोकने के लिए सैनिक शंधियां भी इन्होंने की या जैसी यूरोप में जो सामिवाद का परिरोधन करने के लिए अ परिवाशित करने का प्रियास करती है इसको अर्थ को समझने का प्रियास करती है यह जो ससस्त्र सांति का यूग जो कहा गया इसमें वेचारिक संगर्स है जिवन पद्दतियों का संगर्स है सक्ति शंतुलन की अथार्टवादी जो विचारधारा है वो भी दिखाई देती अब प्रमुक प्रश्ण ये है कि इसका अर्थ क्या लिया जाए या इसको परिवासित कैसे किया जाए तो सीत युद्ध थोड़ा सा इसको हम समझने का प्रयास यहाँ पर करेंगे और एक सत्रुता पूर्ण जो समंद है वो बिना बस्तविक युद्ध में तब्दिल हुए चल रहे हैं यही इसका सार संक्षेपन है सित युद्ध सब्द से सोवित संग और अमरिका के तनाव पूर्ण संगर्ष की अंतरस्टे समंदों की अभिव्यक्ती है जो विश्व युद्धोतर राजनेती की वास्तविक्ता है और इस विश्व युद्धोतर राजनेती में सत्रुता पूर्ण समंदों को गर्म युद्ध में परिवर्थित किये बिना सीत युद्ध में वेचारिक घ्रणा जैसा कि हम कह रहे हैं कि एनिमिक रिलेशन है विदावट होट वार ऐसे सत्रुता पून समंद जो कभी भी वास्तविक युद्ध में या होट वार में परिवर्टित नहीं होते हैं वास्तविक युद्ध अंतरस्टे समंदों के वास्तविक आभिव्यक्ति इसी रूप में की जा सकती है कि बिना सत्रुता पून समंद जो बिना वास्तविक युद्ध में तबदिल हुए एक दूसरे पक्ष के परती एक वेचारिक घ्रणा रखते हैं आइडियोलोजिकल हेटर रखते हैं वेचारिक घ्रणा रखते हैं एक दूसरे पक्ष के विरोध में वेचारिक घ्रणा विचारधाराओं के घ्रणा पुझी वादियों की अलोचना है सम्मेवादियों द्वारा की जाती है और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाए जाते हैं वैचारिक ग्रणा या वैचारिक संगर्स यहां पर दिखाई देता है यह इन समंदों की अभिव्यक्ति के रूप में एक सब्द दूसरा यहां पर राजनितिक एविश्वास पॉलिटिकल डिस्ट्रस्ट राजनि राजनितिक एविश्वास भी एक ऐसा शब्द है जो इसको थोड़ा समझने में हमारी मदद करता है इसके अलावा कूट नितिक जोड़ तोड़ कूट नितिक जोड़ तोड़ भी यहां पर मैतुपूर्ण हैं दूसरा मिलेटरी कॉम्पेटिशन एक दूसरे में शेहने के जो पुर्तरियों गिताएं हैं चल रहован हैं हत्यारों की होड है या बहुत बड़ा बजट जो अपने रक्षा पर खर्च किया जा रहा है। द्वारा करवाई जा रही है इसके एक तरीके का साइकलोजिकल वारफेर हैं एक मनो बेग्याने के युद्ध की इस्तिया यहां पर बनी हुई है यह द्विवस्तविक धरातल पर युद्ध नहीं हो रहा है तो यह सारे जो जो शब्द हैं वो इसको समझने के लिए यहां पर ideological attitude भी है, political distrust भी है, military competition भी है, आपका psychological warfare भी है, diplomatic maneuvering भी है, तो ये सारी चो इस्तितियां है, वो यहाँ पर दिखाई दे रही है, तो सीतियुद्ध वास्तों में युद्ध नहीं होते हुए भी युद्ध की परिस्तितियों को बनाई रखने की एक कला है, जिसमें प्रतेक विशे पर विश्व शान्ती के द्रस्टिकोंड से नहीं, बलकि अपने निहित स्वार्थों के द्रस्टिकोंड से विचार किया जाता है, या निहित स्वार्थों को ध्यान में रखकर विचार किया जाता था, ये दोनों माशक्तियों के आपसे संबन्दों की वह स्थिती थी जिसमें दोनों पक्ष विभिन उपायों दुआरा एक दूसरे की शक्ति को निरंतर दुर्बल करना चाहते हैं और वास्तविक युद्ध में तब्देल भी नहीं होने देते हैं इन परिस्थितियों को एक तरीके से एक ऐसा युद्ध जिसका रण शेत्र मानव का मस्तिस्क है वस्तिविक युद्ध का मैदान है जो है इसका रण शेत्र नहीं है बलकि मानव का मस्तिस है इसे वार ओफ नर्स भी कहा गया वार ओफ नर्स मस्तिस्क युद्ध है मस्तिस्क युद्ध क्योंकि वैचारिक युद्ध है विचारदाराओं का युद्ध है वैचारिक युद्ध है इसमें रणक्षेत्र का सक्रिय युद्ध सामिल नहीं है परंतु विपक्सी राज्यों के सभी राजनितिक आर्थिक और समाजिक समंद में सत्रुता बरे तनाव की स्थितियां हैं, सीत युद्ध के नरसंगारक दुष परिणामों से बच्चते हुए युद्ध द्वारा प्राप्त होने वाले समस्त उद्धिशों को प्राप्त करने की एक कला दिखाई देती हैं, एक नूतन स्थ्र, नूतन व्य दिखाई देती हैं, सीत युद्ध एक प्रकार का वाकयुद्ध हैं, जो कागज के गोलों से लड़ा गया, ये वस्तों में बमों से नहीं लड़ा गया, पत्र पत्रिकाई, रेडियो तता प्रचार के सादनों से लड़ा गया, विदेशी गुटू के जनताओं को के जरिय किया गया, सम्मेवादी, पुझीवादियों के बिरोध आरोप लगाते हैं, और पुझीवादी, सम्मेवादियों को सब के सामने लाने का प्रयास करते हैं, उनके विचारों को सब के सामने खोलने का प्रयास करते हैं, एक प्रकार से प्रचारात्मक युद्ध हैं जिसमें एक महाशक्ति दूसरे के खिलाफ ग्रणा और प्रचार ग्रणा से बरे माहूल का नफरत बरे माहूल का प्रचार प्रसार करना चाहती है और इस प्रकार से सीत युद्ध जो है एक कूर्णितिक युद्ध है जिसमें सत्रू को अकेला करने और मित्रों की खोज करने में चत्रूराई का प्रियोग भी किया जा रहा है। तो ये बहुत सारे शब्द जो है सीत युद्ध को समझने के लिए कहे गए हैं। सेत युद्ध को इन सारे सब्दों से समझने का प्रियास करना चाहिए क्योंकि केवल एक शब्द द्वारा हम इसकी संपुन वैक्या या इसके अर्थ को ग्रहिण नहीं कर सकते हैं इसके अर्थ को ग्रहित करने के लिए हमें इन सभी शब्दों का इस्तवाल करना होगा, सभी शब्दों को समझना होगा इसके बाद में हम इसके कुछ परिवाशाओं की बात करते हैं बहुत सारे विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से इसको परिवासित करने का प्रियास किया है जिसमें एक प्रमुक विचारक है पंडित जमारलाल नहरू इन्हों ने जो परिवाशा दी है संक्षिप्त परिवाशा है और वो है कि पुरातन शक्ति शंतुलन की जो धारणा है उसका नया रूप है पुरातन शक्ति शंतुलन की जो धारना है उसका नया रूप है और ये विचारधाराओं का संगर्स नहो करके महाशक्तियों का संगर्स है जैसा कि हम इसके अर्थ में बात कर रहे थे जिक्र कर रहे थे कि ये वेचारिक संगर्ष हैं और दो विचारधाराओं का दो जीवन पद्दतियों का संगर्ष हैं वस्तों में नहरू ये कह रहे हैं कि ये विचारधाराओं का जीवन पद्दतियों का संगर्ष नहीं है बलकि दो महाशक्तियों का संगर्ष है दो महाशक्तियों का युद्ध है और इसमें पुरातन सक्ति शंतुलन की अवधारना जो है सबसे मुखे हैं ये दो भीमाकार शक्तियों का आपसी संगर्ष है वैचार काधार पर केवल मात्र विचारधाराओं का संगर्ष नहीं है एक और प संक्षेप में लिखा हमने यहाँ पर कि सक्ति संगर्स की राजनीती का मिला जुला परिणाम है। प्रभाव शेत्र बढ़ाना चाहते हैं, अपना विचारिक शेत्र बढ़ाना चाहते हैं, अपने सैनिक शक्ति और अपना अधिकार चाहते हैं। पर दिखाई देता है इसमें दो विरोधी विचारधाराएं संगर्स रत हैं दो प्रकार की परस पर विरोधी पद्दतियों का परिणाम है दो विरोधी प्रकार की चिंतन प्रणालियां हैं और अंतरस्टिये संगर्स पुनरस्टिये हितों के विवेक्ति के लिए समय और पर राजनीति का मिलाजुला परिणाम ऐसा डाक्टर म.S. राजन यहां पर कह रहे हैं। तो सक्ति संगर्स की राजनीति यहां पर सीत युद्ध के माध्यम से दिखाई देती हैं। एक और विद्वान है, डलेस महुदे, फॉस्टर डलेस महुदे कहते हैं कि सीत युद्ध नैतिक द्रस्टी से धर्म युद्ध हैं और ये नास्तिक और आस्तिकों के बीच में संगर्ष हैं, ये यो कहें कि नास्तिकों के बिरुद्ध आस्तिकों का संगर्ष हैं, बुराईयों के बिरुद्ध अच्छाईयों का संगर्ष हैं और सत्ते के लिए गलतियों के बिरुद्ध और धरम प्राण लोगों के लिए नास्तिकों के बिरुद्ध संगर्ष कहा है, एम फोस्टर डलेस मोदे ने इसके अलावा एक और विद्वान है ग्रिव्ज ग्रिव्ज मोदे ने भी इसको परिवासित करने का प्रियास किया है और उनके सब्दों में परमाणु यूग में से यूदे के ऐसी तनावपूर इस्तती है परमाणु यूग में यहां पर इन्होंने और एक अलग एंगिल से इसको परिवासित करने का प्रियास किया है परमाणु यूग में जो हैं सेत यूद्ध एक ऐसे तनावपूर इस्तिती हैं जो ससस्त्र यूद्ध से कुछ हटकर है यह यह कहें कि वस्तविक युद्ध में इन तनापूर्ण इस्तियों को तब्दील नहीं होने देती हैं। करने के शक्ति भी रखता है। इन्होंने सीत युद्ध के बारे में अपनी पुस्तक दे कॉल्ड वार एज हिस्ट्री 1967 1967 में लिखा कि सीत युद्ध परमाणो युग की एक ऐसी वस्तविकता है या ऐसी तनापूर्ण इस्तति हैं। जो ससस्त्र युद्ध से एकदम भिन्ध है किन्तु उससे एक भयानक युद्ध है। युद्ध है ये एक ऐसा युद्ध है जिसमें अंतरस्टे समश्चाओं का समाधान करने के स्थान पर उन्हें और उलज्चा दिया गया है। अंतरस्टे समश्चाओं का समाधान करने के स्थान पर उन्हें और उलज्चा दिया गया है और विश्व के सभी देश और सभी समश्चाएं चाहे वे वियतनाम हों, चाहे कस्मीर समश्चा हो, कोरिया हो अत्वा अरब इज्राइल संगर्स हों, सभी सीत युद्ध में मोहर हारले मोदे ने इसको यथार्तवाद के आधार पर इसपष्ट करने का प्रयास यहां पर किया है, यह कह रहे हैं कि वस्तुत है सीत युद्ध वस्तविक युद्ध नहीं था, अपे तो युद्ध का वातावरन था, और नहरू के शब्दों में सीत युद्ध का वातावरन निलंबित मृत्यू दंड के समान था निलंबित मृत्यू दंड कौन कह रहे है पंडित नहरू इसके बारे में कह रहे है कि निलंबित मृत्यू दंड some kind of suspended death sentence निलंबित मृत्यू दंड निलंबित मृत्यू दंड पंडित नहरू के अनुसार किसको सीत युद्ध को some kind of suspended death sentence some kind of death sentence तो इस प्रकार सीत युद्ध जो है वो ऐसी तनावपून संगर पून अं तरह स्टेज देती है जिसके केंदर में दो विचारधाराएं हैं, जिसके केंदर में दो भीमाकार, दो देत्याकार महाशक्तियां हैं, जिसके केंदर में दो परशपर विरोधी चिंतन पद्दतियां हैं, जिसके केंदर में दो परशपर साशन की पद्दतियां हैं, और जिसके केंदर में दो आपर ये समझना होगा कि एक दूसरे के बिरुदिनों ने कभी भी अपने राजनेतिक सम्मंदों को खतम नहीं किया है। हुआ कि वाज एक भाज़िक सम्मंदों को खतम है।